अस्सलाम वालेकुम friend, welcome back to my channel. मेरी तरफ़ से आप लोगों को, सबको, सब लोगों को, फ्रेंड को, आप लोगों को मेरी तरफ़ से रमज़ान की बहुत बहुत मुबारक। देखिए फ्रेंड, आज मैं लाई हूँ आज कबाब टिक्का की रेसिपी। मगर कबाब टिक्का तो आप लोग सभी बनाते भी होंगे और जानते भी हैं, मगर मैं कुछ डिफरेंट तरीक़ा से बनाई हूँ इसे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड, मैं आज आप लोग को बताने जा रही हूँ कि Chicken Tikka मैं किस तरह से बनाऊँगी। पानी में मैं पहले इसे बॉईल कर लूँगी कि जिससे, जिस तरह से इसकी गंदगी है वो निकल जाए। और लौंग इलायची मैंने डाली है इसमें और दालचीनी, ये तीन चीज़ मैंने डाली है कि इसके स्मेल पूरी तरह से एकदम साफ़ हो जाए, पूरी तरह से साफ़ हो जाए और कुछ भी गंदगी ना रहे। अच्छे से इसको उबाल आने तक अच्छे से इसको उबालिए और फिर उसके बाद उबाल आने का इंतज़ार। मैंने तो इलायची का मुंह को मैंने खोल दिया है, आप अगर खोलना चाहें तो आप भी खोल दें तो वो भी अच्छी तरह से उसकी गंदगी निकल जाएगी चिकन की। तो मैंने देखिए इस तरह से बॉइलिंग किया है और इस तरह से उबाल आने तक इंतज़ार करें और उसके बाद आप इसे किसी प्लेट में निकाल लें। और उसके बाद मैंने इसका मसाला तैयार किया है। तो मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट दिया है और उसके बाद मैंने दही दिया है। इसमें दही एक टी टी स्पून दी है मैंने। आप भी उसी क्वांटिटी, आपका जितना चिकन क्वांटिटी में है उस क्वांटिटी में आप मसाला दीजिए। मैंने गरम मसाला पाउडर दिया है। फिर उसके बाद मैंने मैं, मैं काली गोल मिर्च की पाउडर दी है, मैंने काली मिर्च की पाउडर दी है और फिर लाल मिर्ची मैंने डाली है और फिर कलर मिर्ची भी मैंने डाली है और नमक इसमें डाला है। और ये सब डाल के मैंने अच्छी तरह से इसे मिक्स किया है। आप भी इसी तरह इसे मिक्स कर लें और मिला लें, पूरी अच्छी तरह मैश हो जाए दही और सब मसाले एक साथ मिक्स करने के बाद आप इसमें चिकन को मिक्स करेंगे, पूरी अच्छी तरह से मसाले मिक्स कर लें। फ्रेंड देखिए, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और देखिए फ्रेंड, मैंने तो इसमें मसाला मिला दिया है। इस तरह से आप मसाला मिलाइए, अच्छी तरह से मिक्स हो जाने चाहिए पूरे मसाले। और मैं कच्चे चिकन तो सब चिकन टिक्के बनाते हैं फ्रेंड, मैंने कुछ डिफरेंट तरीक़ा से बनाए हैं। तो इस इस तरीक़े से जो बनाए मैंने, आप भी ज़रूर इसे इसी तरीक़े से बनाइए बॉइलिंग करके, तो इसका टेस्ट और लजीज बहुत अच्छा होगा, मज़ा टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। कबाब में हर मसाले के मगर गंध मिलेगी खाने में और टेस्ट भी लगेगा। तो रमज़ान में आप ज़रूर, इस रमज़ान में आप ज़रूर बना करके इसे टेस्ट कीजिए। कभी-कभी हम लोगों के अफ्तार खा के मन भर जाता है, तो ऐसे टिकी।
Chicken Tikka kebab मैं बनाई, जैसे इस तरह से आप लोग भी बना के Ramzan में सर्व कर सकते हैं, इफ्तारी में लगा सकते हैं। तो इसी तरह मैंने चिकन को इसमें मसाले में मिक्स किया। देखिए मैंने किस तरह मिक्स कर रही हूँ। तो उसी तरह आपको मसाले में चिकन को अच्छे से लिपटा देना है, पूरी तरह से एकदम लिपट जाए चिकन और अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, एक दूसरे में एकदम चिकन दिखे ना ना वाइट एकदम रेड हो जाए मसाले से तो मिक्स हो जाएगा। और मिक्स होने के बाद इसको कुछ देर बाद रख लीजिए या फिर आप स्टिक में इसको कवर कर लीजिए, कवर करके स्टिक में फिर उसके बाद अब इसे फ्राई करें, इसे फ्राई। देखिए फ्रेंड, मैंने तो इसे आधा घंटा लगा के मसाला में रख दिया था और फिर मैंने स्टिक में लगाया है। तो इस तरह से स्टिक में आप सब चिकन को लगा लीजिए और इसी तरह लगा के फिर आप इसे फ्राई कीजिए। मैंने तो इसी तरह किया है और आप भी अगर आपके पास टाइम ना हो आधा घंटा रखने का तो फिर भी आप इसे 10 मिनट तो कम से कम रख दीजिए मसाले में लपेट के। फिर उसके बाद आप इसे स्टिक में लगाकर आप इसे फ्राई कीजिए आराम से। फिर उसके बाद अच्छा से टेस्टी से फिर उसको फिर जायका लेके खाइए। देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ पैन में ऑयल लिया है तो ऑयल ज़्यादा हॉट गर्म भी ना हो और ज़्यादा ठंडा भी ना हो, मीडियम हो, मैंने इस तरह से लिया है। आपने, आप जिस तरह से लें, आप तवा पे करें या अवन करके खाएं, जिस तरह से भी खाएं Chicken Tikka, तो उस तरह से टेस्टी होगा और टेस्ट लगेगा खाने में। मैंने फ्राई पैन में तेल में इसे फ्राई किया है। आप जिस तरह से भी फ्राई करके खाएं तो वो बहुत टेस्टी लगेगा।
देखिए फ्रेंड, आपका यहाँ मेरा ये कबाब जो है Chicken Tikka kebab, ये पूरा तैयार है। क्या, किस तरह से रोज़ हो गया है, पूरा लाल दिख रहा है एकदम। देखिए सब तरफ़ से लाल हो चुका है। अब ये निकालने को तैयार है और सर्व करने के लिए भी तैयार है। तो मैं इसे रेडी रेडी कर ली हूँ, पूरी रेडी हो गई है। अब मैं इसे निकालूँगी और सर्व कीजिए। आप इसी तरह Ramzan में इफ़्तार के लिए ये Chicken Tikka kebab रेडी है। तो फिर फ्रेंड यहीं पे मेरे वीडियो एंड करती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।